Hello kids, welcome to super kiddo. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एनरिच इंग्लिश का चैप्टर नंबर थ्री, जो कि है द कॉन्टेस्ट। इस कहानी में हम पढ़ेंगे कि कैसे तीन बहनों में कौन जीतता है। ये कहानी है winter की, समर की और monsoon की। ये तीनों बहनों की कहानी है और इस इन बहनों के बीच में एक कंपटीशन होता है और देखते हैं कि इस कंपटीशन में कौन जीतता है। आइए इस कहानी का मजा लेते हैं और इस कहानी को इंग्लिश में पढ़कर और हिंदी में समझकर इस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं। आइए बच्चों, आप सब, हम सब मिलकर इस कहानी को पढ़ते हैं। The contest. Once upon a time there were three sisters. The eldest sister, Winter, is proud and aloof. The middle sister, Summer, was warm and friendly, but hot-tempered. The youngest sister, Monsoon, was shy and gloomy. अब तीन बहनों की कहानी हम पढ़ रहे हैं। एक समय की बात है, तीन बहनें हुआ करती थी। एक का नाम था winter, एक का नाम था समर, एक का नाम था monsoon. सो, अब सबकी सबके बारे में बताया है। winter कैसी थी? winter जो है एल्डेस्ट सिस्टर थी, सबसे बड़ी सिस्टर थी, लेकिन वो कैसी थी? प्राउड और अलूफ, यानी वो घमंडी थी, किसी से बातचीत नहीं करती थी। दूसरी बहन जो समर थी, वो दिल की बहुत अच्छी थी और दोस्त बनाने में भी अच्छी थी, उसकी बहुत लोगों से दोस्ती थी, लेकिन क्या था, उसे जल्दी गुस्सा आ जाता था, वो हॉट टेम्पर्ड थी। और तीसरी बहन जिसका नाम था monsoon, वो कैसी थी? बहुत ही शाय और ग्लूमी, या शाय मतलब बहुत ही ज्यादा रिजर्व रहने वाली, चुपचाप रहने वाली, शर्मीली, है ना, और ग्लूमी, उदास रहने वाली। अब देखो, one morning the sun gave them message, there will be a contest between the three of you, said the sun. I will choose the most beautiful sister. Each of you must dress in your finest clothes for the contest. अब क्या होता है बच्चों, एक सुबह क्या होता है, सन आता है और तीनों बहनों से बोलता है कि तुम तीनों के बीच में एक कॉन्टेस्ट होगा और मैं सबसे सुंदर बहन को चुनूँगा, और इसीलिए तुम सबको क्या करना है, अपने सबसे सुंदर ड्रेस में आपको क्या है, मेरे सामने आना है और तुम तीनों के बीच में एक कॉन्टेस्ट होगा।
अब क्या होता है? Winter, summer and monsoon begin to prepare for the contest at once. Soon the day of the contest arrived. अब क्या होता है? winter और समर और monsoon जो है कॉन्टेस्ट की तैयारी करना शुरू कर देते हैं और एक समय आ ही जाता है जब कॉन्टेस्ट आ जाता है। अब the first sister to take her turn was Winter. She wore a beautiful white dress. There were diamonds on her neck, ears and wrist. अब क्या होता है, जो सबसे बड़ी सिस्टर होती है यानी कि winter, वो उसकी टर्न आ जाती है और वो सबसे सुंदर ब्यूटीफुल व्हाइट ड्रेस को पहनती है। उसके हाथों में, गले पे, उसके कानों में क्या होते हैं, ढेर सारे डायमंड्स होते हैं। अब देखो, you are a lovely girl said the sun, but there is so much fog around you that I can hardly see your face. अब क्या होता है बच्चों, सन बोलता है तुम बहुत ही प्यारी लड़की हो, लेकिन तुम्हारे चारों तरफ क्या है, बहुत ही ज्यादा फॉग है, मैं तुम्हारे फेस को ढंग से नहीं देख पा रहा हूँ। It was summer turn next. Her dress was gold and it shimmered when she walked. Big bright flower decorated her hair. अब क्या होता है बच्चों कि अब समर की टर्न होती है नेक्स्ट, और उसने कैसा ड्रेस पहना होता है, गोल्ड का ड्रेस पहना होता है, और जब वो चलती है तो कैसा वो चमकता है। और उसने बड़े ब्राइट फ्लावर्स जो है अपने हेयर, अपने हेयर्स में लगा रखे होते हैं, अपने बालों में लगा रखे होते हैं। Why you look even better than your older sister, said the sun. अब सन क्या बोलता है, तुम तो अपनी बड़ी बहन से भी सुंदर दिख रही हो। अब क्या होता है, finally it was monsoon turn. She was too shy to go out, but winter and summer made her to do it. Monsoon dress was blue. अब क्या होता है बच्चों कि फाइनली monsoon की टर्न आ जाती है। अब वो बहुत ही, अ, शर्मीली होती है, वो बाहर नहीं निकल रही होती है, लेकिन winter और समर जो उसकी बहनें होती हैं उसको प्रोत्साहित करती हैं और उसे निकलने पे मजबूर करती हैं। अब monsoon की ड्रेस कैसी होती है, ब्लू कलर की, It flowed around her like water. और वो उसकी चारों तरफ कैसे तैर रही होती है, ब्लू कलर की ड्रेस, जैसे कि वो पानी हो। When the sun saw her, he was amazed. To him, she was the most beautiful sister. अब क्या होता है, सन ने जैसे ही उसको देखा वो तो आश्चर्यचकित रह जाता है और बोलता है तुम सबसे सुंदर बहन हो, तुम, तुम इन, तुम तीनों में सबसे सुंदर बहन कौन है? monsoon है। The sun gave Monsoon a sash to wear, है ना। अब क्या होता है, सन क्या देता है monsoon को? एक शैश देता है। शैश क्या होता है? एक, अ, जो साइड में पट्टी लगाई जाती है ना, जैसे मिस इंडिया मिस यूनिवर्स को लगाई जाती है, उसी तरह से उसको वो सैश देता है। It had, it had seven different colours on it. और उस सैश की खासियत क्या होती है, उसमें सेवन डिफरेंट कलर्स होते हैं, जैसे कि रेनबो हमें पता है। Even today whenever the sun comes to visit monsoon, she always bring out the sash and wear it. That is why we see a rainbow when the sun comes out after it rain. तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि आज भी, आज भी जब सूरज, जब सन, जब monsoon को मिलने के लिए आता है तो क्या करती है वो? वो सैश को निकालती है और सैश को पहनती है, है ना। इसीलिए हम रेनबो को देखते हैं जब बारिश के बाद सन आता है, जब बारिश के बाद सूरज निकलता है तो हम क्या देखते हैं? एक ब्यूटीफुल सा रेनबो देखते हैं, है ना। तो आपने इस कहानी को सुना, आपने समझा, तो हम इसको समरी एक बार कर देते हैं। तो क्या होता है कि पहले तीन बहनों के बीच में कॉन्टेस्ट होता है, है ना। तो तीन बहनें कौन-कौन होती हैं? winter, summer और monsoon. सन एक कॉन्टेस्ट रखता है। winter जो है सबसे पहले व्हाइट ड्रेस पहन के आती है, वो ब्यूटीफुल लगती है, सन को वो लवली लगती है। लेकिन फिर उसके बाद क्या होता है, समर की चांस आती है। समर भी पूरी गोल्ड की ड्रेस में पहन के आती है, ब्यूटीफुल फ्लावर्स लगा के आती है। सन उसकी भी तारीफ करता है। लेकिन जब monsoon आती है तो वो बहुत ही अमेज रह जाता है। उसने ब्लू कलर की ड्रेस पहनी थी और वो ब्लू कलर की ड्रेस जैसे लग रही थी जैसे पानी हो। तो उस, उसको वो क्या देता है, एक जीत के इनाम में उसे वो एक शैश देता है जिसे हम रेनबो कहते हैं। आज भी हम देखते हैं जब बारिश होती है और बारिश होने के बाद जब सूरज निकलता है तो हमें क्या दिखाई देता है? एक ब्यूटीफुल सा रेनबो। तो बच्चों, ये कहानी आपको कैसी लगी? मुझे तो बहुत पसंद आई। चलिए अब हम इसके कुछ हार्ड वर्ड्स देख लेते हैं, वर्ड्स टू नो। जैसे कि अलूफ। अलूफ का मतलब नॉट फ्रेंडली और इंटरेस्टेड इन अदर पीपल, मतलब कि जो व्यक्ति जो जो व्यक्ति फ्रेंडली नहीं होता या फिर किसी दूसरों से बात करने में इंटरेस्टेड नहीं होता। जैसे अलूफ कौन थी? अलूफ थी विंटर, वो किसी से इंटरेस्टेड नहीं थी बात करने में। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं hot tempered, become very angry easily. Hot tempered का मतलब होता है कि बहुत जल्दी गुस्सा आ जाना। जैसे हमने समर के बारे में पढ़ा, समर कैसी थी? उसको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था। Fog, a thick cloud of very small drops of water in air, है ना। तो एक एक बादल बन जाता है, थिक मोटा बादल बन जाता है स्मॉल ड्रॉप्स का पानी के, है ना। फॉग आपने देखा होगा सर्दियों में, तो ये हमें फॉग किसके रेस्पेक्ट में कहा गया था? हमें विंटर के रेस्पेक्ट में कहा गया था। वो लवली तो है लेकिन उसकी चारों तरफ क्या है? एक थिक फॉग है। ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं shimmered, to shine with soft light that seems to move slightly. Shimmered का मतलब क्या होता है? एक सॉफ्ट सी लाइट शाइनिंग करती हुई जो ऐसा लगता है कि मूव कर रही है। तो हमने किसमें देखा था, जो समर थी उसने ड्रेस पहनी थी। समर ने कैसी ड्रेस पहनी थी? गोल्ड की ड्रेस पहनी थी। जब वो वॉक कर रही थी तो क्या हो रही थी? शिमर्ड हो रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे उसका बहुत शाइन कर रहा था। Sash, a long strip of cloth worn around the waist और ओवर द शोल्डर, है ना। एक लॉन्ग स्ट्रिप ऑफ क्लोथ को कहते हैं जो कि या तो फिर अपने कमर पे बांधी जाती है या फिर शोल्डर्स, ओवर द शोल्डर्स, तो उसको शैश कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों आपने देखा ना शैश किसको मिला? रेनबो शैश मिला monsoon को। ग्लूमी, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं gloomy, sad and without hope. Gloomy का मतलब क्या होता है? उदास और जिसमें कोई होप ना हो। तो जो जो थर्ड, जो यंगेस्ट बहन थी यानी कि monsoon, वो कैसे रहती थी? सैड रहती थी, है ना, ग्लूमी रहती थी। तो आई होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा। And this is the end of the story. अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ऐसी ही कहानियां सुनने के लिए इस चैनल को रिविजिट कीजिए। और आपको ये कहानी बार-बार सुननी है ताकि आप इंग्लिश में इम्प्रूवमेंट कर सकें। ओके, आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Okay, hope you enjoyed. Bye bye, take care.